Hello friends, welcome to my channel, study with Shruti. So, इस वीडियो में हम डिसक्स करेंगे method of effective communication या फिर therapeutic communication techniques. तो इसमें क्या होता है कि क्या-क्या ऐसी चीज़े होती है जो help करती है, एक अच्छा जो communication है उसको रखने में, एक therapeutic communication को रखने में. कभी भी आप से इसका example या फिर therapeutic value जो है वो नहीं पूछी जाती. अगर आपके साथ question आता है, तो यही आता है कि techniques क्या होती है, therapeutic communication को effective बनाने की या क्या method होते हैं effective communication के लिए. तो सबसे पहले आता है active listening. जब भी आप patient से बात कर रहे हो, चाहे वो patient आपको verbally बता रहा है कि वो हम से किसी ना किसी topic पे बात करें और हमें पहले ही decide करना होता है कि हमें patient से किस बारे में बात करना है. ठीक है, example के दोर पे हम बात शुरू तो करते हैं ना, उससे कि आप क्या सोच रहे हो, क्या आपको अच्छा लगता है, यह सारी चीज़ें जो है पेशन्ट के साथ जो है बात करनी है, उसके बात आता है sharing observations, हमें जो है patient के साथ observations, जो है commenting जो होता है दूसरे लोगों के बारे में, उनकी sounds, कैसे act करना है या फिर वो क्या feel कर रहा है, उसकी क्या observations है वो सारी चीज़ें जो हमें उससे observations को हमें share करना चाहिए, ठीक है उसके बात आता है accepting knowledge what patient says and inform they have been heard acceptance isn't necessarily the same thing as agreement यानि की accepting का ये मतलब नहीं होता की जो agreement होता है उसकी तरह ऐसा नहीं होता acceptance का मतलब होता है कि उसको अच्छे से चीज़े समझ आ रही है उसको confirm हुई है जो हमने कहा है वही उसने सुना है और वो उस चीज़ को accept कर रहा है कि उसको उस चीज़ की knowledge मिली है तो ये जो है ये बहुँ जादा जरूरी होता है उसके बाद offering self यानि की जो है patient के साथ जाके time spend करना उसको समझाना उसके साथ बात करना उसकी problems को सुनना और उसके साथ discuss करना उसके बाद होता है sharing empathy यानि की empathy का क्या मतलब होता है किसी की जंगह पर खुद को रख के देखना कि उसकी क्या condition है वैसे ही empathy जो है share करनी है खुद को जो है एपनी ability होनी चाहिए कि वो person क्या feel कर रहा है उसकी feelings को हम accurately perceive कर सके अपने लिए और उसको उसी हिसाब से सोच समझ के उससे communicate करें उससे बात करें उसके बाद होता sharing hope जब भी हम उनसे बात करते हैं तो हमें जो है उनको हमेशा एक hope देनी होती है हम कभी भी उनको क्या है demotivate नहीं करते हैं हमेशा एक possibility जो है उनके सामने रखनी होती है कि हाँ सब ठीक हो जाएगा एक अच्छी hope जो है हमें उनको देनी होती है उसके बाद आता है sharing humor patient को हमेशा encourage किया जाता है उसको कि वो अपनी जो भी negative energy है उसको reduce कर दे उसको हमेशा वो enjoy करे fun में रहे enjoyment का जो है एक light रहे वो बिल्कुल उसके कुछ भी जो है मतलब negative energy उसके उपर ना हो कुछ भी बुरा ना सोचे तो हमेशा ये चीज़े जो है उसको समझानी होती है और इसके लिए उसको encourage करना होता है उसके बाद आता है theme identification identify के जो है main issue होता है जो patients में हम देखने को मिलता है problems होती है जो frequently आती रहती है interaction की वज़े से तो उसको जो है हमें ध्यान रखना बढ़ता है कि ऐसा कोई issue ना हो उसके बाद होता है given recognition patient जो है उसका behavior उसके जो भी highlights होते है कि वो कैसा behavior है कैसे वो compliment दे सकता है या नहीं दे सकता है कैसी क्या चीज़े है उसकी जो है knowledge होना ठीक है और ये सारी चीज़े जो उसका behavior वगएर उसके compliments वगएरा शो करते हैं उसके बाद आता है reflection यानि कि patient की idea को समझना क्या वो कहना चाह रहा है patient के side से क्या return में हमें क्या चीज़ आ रही है वो सारी चीज़े देखना उसके बाद होता है using touch nurse जो है वो अपना हाथ patient की बोड़ी पे रखती है intention होती है कि patient को अच्छा feel हो जैसे कि हम कई बार patient हमारे समने रोनी लग जाते हैं तो हम उसको काम कराने के लिए उसको हाथ को करके ऐसे जैलाते हैं न की कोई बात नी कोई बात नी तो इससे क्या होता है उसको help मिलती है उसको एक अच्छे से encouragement मिलता है ठीक होता है healing power में heal होने में help उसके बाद आता है silence nurse जो है अगर वो बात करना बंद कर देगी चुप रहेगी एक moment के लिए तो patient क्या है वो सोचेगा, क्या समझेगा क्या चीजे चल रही है तो वो सारी चीजे भी silence भी वो effect करता है उसके बाद आता है informing जो भी relevant information होती है जो patient को पता होनी चाहिए वो हमें उसको बता देनी होती है उसके बाद आता है focusing एक जो भी पता है clear, clarifying इसके क्या होता है कि ये state करता है कि जो भी हमारा जो भी unclear या फिर जो ambitious जो भी message होते है जो sender का जो meaning होता है उन सबको इसके साथ वही पर आता है cautioning करना, वो जो भी caution कर रहा है उसको reply देना, उसको समझना restating करना, कोई भी idea है ऐसा जो कोई भी word है जो उसमें वो repeat चाहता है या आप उसको repeat कर रहे हो या client को जो भी essential words है जो fresher है, वो उनको बताना समझाना, उसके बाद summarizing कोई भी चीज, कोई भी information जो documentation के regarding है उसको एक summarized way में करना वो सारी चीज़े हैं उसके बाद confrontation ना करना बहुत जादा जो है patient के साथ arguments ना करना उसको attitude ना दिखाना ठीक है, एक अच्छा और calm behavior रखना और suggestion लेना कि कोई भी possible ideas कुछ भी alternative जो patient के pros या फिर कौन से related है तो जो भी इतने सारी techniques है इतने सारे points हैं इन में से आप कुछ भी point कर सकते हो और जरूरी नहीं है कि आपको ये सारी ही चीज़े लिखनी हैं जो मैंने अभी आपको बताई है आप कुछ भी, कोई भी point सेलेक्ट करके जो आपको लगता है कि ये हो सकता है इसके अलावा भी बहुत सारी techniques जो हैं हो सकती है जो आपके लिए आपका एक idea होगा तो आप कुछ भी जो है exam में लिख सकते हो बट वो relevant होना चाहिए ऐसा नहीं है कि आप कहींगा कुछ भी जो है इसमें लागे रख दोगे वो चीज़ नहीं होनी चाहिए relevant होना चाहिए to the point होना चाहिए